आरोप क्या था कि मर्यादा की सारी हदें पार कर गया, ना कुछ सोचा ना देखा, अत्याचार करता गया। पहले बेरहमी से पीटा, फिर घसीटा, लेकिन तालिबानी सजा देने वाले युवक का दिल नहीं पसीजा। मामला प्रेम की नगरी आगरा का है, जिसे ताज की नगरी आगरा कहते हैं, जहां एक बेरहम पति की ओर से पत्नी के ऊपर अत्याचार का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें एक व्यक्ति एक महिला को खंभे से बांधकर बुरी तरह पीट रहा है। इस व्यक्ति ने महिला को इतना मारा कि आसपास के लोग भी घरों से बाहर निकल आए और हैवान पति की वीडियो बनाकर पुलिस थाने में शिकायत की बात करने लगे। लेकिन साहब तो बेरहम है, उन्हें किसी का डर नहीं।
अब अब वीडियो वीडियो बना के बाप भेज सौ नंबर पे। तब पता पड़ेगी। अरे ऐसी तो, तो दुश्मन मत जा आके रहता है। चाचा दियो तुम। बना वीडियो आ गई। मारा चाचा दियो। दियो जब बेल।
दरअसल आगरा के थाना सिकंदरा क्षेत्र के गांव अरसेना की रहने वाली 38 साल की कुसुमा देवी की शादी 17 साल पहले रुनकता कस्बे के अरसेना गांव निवासी श्याम बिहारी से हुई थी। कुसुमा के अनुसार पति के पास खेतीबाड़ी अच्छी है, पति शराब पीने का आदी है, घर पर खाने का सामान भी नहीं रहता है। 15 साल का बच्चा और वो आए दिन भूखे रहते हैं, लेकिन उसका पति रोजाना शराब पीकर मारपीट करता है। मारपीट से तंग आकर महिला ने पुलिस से शिकायत कर दी तो सास और पति ने खंभे से बांधकर बुरी तरह पीट दिया। वहीं दूसरी ओर मुकदमा दर्ज होने के बाद भी पुलिस ने कार्रवाई नहीं की। पीड़िता के परिजनों ने बताया कि 3 माह पहले पति ने बुरी तरह पीटा था, तभी मुकदमा दर्ज कराया था, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। न्याय नहीं मिलने पर परेशान परिजनों ने कहा कि अगर अब कार्रवाई नहीं हुई तो वो एसएसपी कार्यालय जाएंगे और मिट्टी का तेल डालकर आत्मदाह करेगी। वहीं अब देखना है कि क्या महिला सुरक्षा की बात करने वाली योगी सरकार में पीड़िता को न्याय मिल पाता है या नहीं। Punjab Kesari टीवी के लिए आगरा से बृजभूषण की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।